अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Ando ke pakore। ये मैं Iftar में बना रही हूँ। ये बहुत ही डिलीशियस और क्रिस्पी बनता है। आप भी इसे Iftar में बनाएं, ये बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए दो बॉयल्ड पोटैटोज़। उसे अच्छे से मैश करना है। मैं रिकमेंड करूँगी कि आप उसे ग्रेट कर लें ताकि कोई लम्स ना रहे उसमें। लम्स रहे तो अच्छा नहीं बनता। उसके बाद हमें कुछ मसाले चाहिए होंगे इसमें ऐड करने के लिए। देखिए, सबसे पहले वन टीस्पून जिंजर, एक green chilli, one teaspoon chilli flakes, half teaspoon chaat masala, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, पिंक सॉल्ट और हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और दो टेबलस्पून धनिया के पत्ते। आप चाहे तो वाइट सॉल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास था पिंक सॉल्ट, इसलिए मैंने यूज़ कर दिया। सारे मसालों को हम आलू में डालेंगे। सारे मसालों को आलू में डालने के बाद हम उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हमारा आलू ऑलरेडी मैश किया हुआ है। तो जस्ट उसे मिक्स करना है। देखिए, इस तरह से मिक्स कर लें। ये हमारा रेडी है आलू। अभी अंडों की तरफ चलते हैं। मैंने यहाँ चार अंडे लिए हैं। इस तरह से बीच से कट कर लें अंडों को। चार अंडे के आठ पकौड़े बन जाते हैं। देखिए, इस तरह से मैंने कट किया है। अब हमें क्या करना है, हाथों में उंगली के हेल्प से उसको फ्लैट करके हमें अंडों के ऊपर ऐसा लगा देना है। देखिए इस तरह से। फिर से मैं थोड़ा ले रही हूँ हाथ में आलू का ऐसा मिक्सचर लेके हाथ में ऐसे उसे फ्लैट करना है उंगलियों के ऊपर। उसके बाद उसे उसके ऊपर लगा देना है। आलू बॉयल्ड है इसलिए वो आसानी से शेप ले लेता है, कोई परेशानी नहीं होती। बस उसे हल्का हल्का टैप करना है और अंडों को चारों तरफ से कवर करना है। देखिए इस तरह से। अगर कहीं आपको वाइट दिखे तो ऐसा कवर कर दे आप उंगली के हेल्प से। देखिए हमारा ये हो गया, कवर हो गया अंडा पूरी तरह से। और इसे राउंड शेप दे दे। इस तरह से सारे अंडों को बनाना है। मैं एक और अंडा अलग तरीके का बताऊंगी आपको। अगर आप चाहे तो इसे पूरा कवर करें, अगर ना चाहे तो हाफ कवर करें। दो ऑप्शन है आपके पास। देखिए मैं एक बात बताती हूँ आपको, दो स्टाइल का बता रही हूँ मैं आपको। यहाँ पर मैंने अंडे को, आलू को फ्लैट कर लिया उंगलियों पे। उसके बाद मैंने सिर्फ ऊपर के हिस्सों पे बंद किया है, मतलब जहाँ पे योक है ना वहाँ पे बंद किया है। पीछे का हिस्सा हम नहीं लपेटेंगे, बस उसके ऊपर बंद कर दें और पीछे के हिस्से को ऐसे ही छोड़ देंगे। तो आप दो तरह से अंडे को लपेट सकते हैं। आपको कैसा पसंद है आप चूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से मैंने कर लिया है। पांच अंडों को वाइट रखा है ऐसा और तीन पूरा लपेटा है। अब हम एक, अब हम बैटर बना लेंगे बेसन का। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे और बैटर ना ही थिन होना चाहिए ना ही थिक। उसे अच्छे से मिक्स कर ले। इस तरह से मिक्स करने के बाद हमारा बैटर बिल्कुल बनकर देखिए तैयार है।
अब हम इसे फ्राई करेंगे। एक पैन में तेल गरम कर लें अच्छे से। देखिए बैटर बन के तैयार है। मैंने क्लोज़ रखा है गैस के, ताकि मैसी ना हो। कि इस तरह से लपेटना है अंडों को और गरम ऑयल में डाल देना है। इस तरह से सारे अंडों को आप एक एक करके डाल दें और हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। जब एक तरफ फ्राई हो जाएगा तो हम इसे पलट देंगे। देखिए इस तरह से दूसरे तरफ भी हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। इसे Iftar me zarur ट्राई करें, बहुत मज़े का लगता है खाने में। देखिए हमारा अंडा अब गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। सर्विंग प्लेट में सर्व करना है हमें। अब लग रहा है ना बिल्कुल क्रिस्पी और मज़ेदार। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।